हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel Seema's vlog में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबसे बात करने जा रही हूँ YouTubers Ke कैमरे के पीछे की जो सच्चाई है उसके बारे में। उसी टॉपिक पर मैं आप सबसे आज बात करूंगी कि क्या होती है हमारे जो यूट्यूबर्स हैं उनके कैमरे के पीछे की सच्चाई क्या है और कैमरे के आगे की सच्चाई क्या है, वो तो सब आप जानते ही हो, लेकिन पीछे की सच्चाई कोई नहीं जानता है। तो वही सच्चाई मैं आज आप सबके सामने शेयर करूंगी कि क्या है वो सच्चाई। तो फ्रेंड्स, जब हम लोग YouTube पे कदम रखते हैं तो हर यूट्यूबर्स को, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो, उनको बहुत ही कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, तब जाके वो कहीं इस मुकाम पर पहुंचते हैं। ऐसे ही कोई YouTube पे नहीं आ जाता है। और जब लोग आता है कोई तो लोग इतने मतलब बातें करते हैं कि वो क्या कर रहा है, वो तो वीडियो बना रहा है, वो ये कर रहा है, वो कर रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा उसकी हूटिंग करते हैं। और सबसे ज़्यादा जो ये चीज़ें हैं वो सबसे ज़्यादा सामना करना पड़ता है जो हम ब्लॉगर्स हैं उनको, क्योंकि जिनका खाने का चैनल है, जिनका और किसी का चैनल है, उन लोगों को इतनी ज़्यादा ये बातें फेस नहीं करनी पड़ती हैं। लेकिन हाँ, जो व्लॉगर्स होते हैं उनको बहुत कुछ फेस करना पड़ता है, घर पर भी और बाहर भी। उनको ऐसा नहीं कि घर में लोग बहुत अच्छे से ट्रीट करते हों, बिल्कुल नहीं। घर में भी उनको बहुत ही मतलब गंदे तरीके से ट्रीट किया जाता है कि अरे ये तो ब्लॉग क्या करती है, दिन भर मोबाइल लिए बैठी रहती है, वीडियो बनाती रहती है। नाते रिश्तेदार वो सब भी बस कहीं भी मिल गया, अरे ये तो बस वीडियो बनाती है, मतलब कोई भी कमेंट छोड़ने से बाज नहीं आता है। सब हर तरफ से उसको बहुत ही कुछ सहना सुनना पड़ता है और तब जाके वो अपने इस मुकाम पर पहुंचता है। और उसके बाद मतलब उसका ऐसा नहीं कि उसका वहीं तक का ये था कि उसके बाद उसको नहीं सुनना पड़ेगा। जितना इंसान ऊंचाइयों पर पहुंचता है उतने ही ज़्यादा और इन सब चीज़ों का सामना करना पड़ता है। हम सोचते हैं कि चलो अभी हम मतलब छोटे यूट्यूबर्स हैं इसलिए सब लोग कह रहे हैं, किसी दिन हम बड़े हो जाएंगे तो कोई नहीं कहेगा। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, जितना आप बड़े होते जाओगे उतनी ज़्यादा और इन सब चीज़ों का आपको सामना करना पड़ेगा। तो ऐसे ही हमारे कुछ यूट्यूबर्स हैं जिनकी कहानी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि क्या है उनके कैमरे के पीछे की सच्चाई। तो पहले तो मैं बात करूंगी खुशी पंजाबन और विवेक चौधरी। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप सब पहचानते होंगे कि ये हमारी खुशी पंजाबन और विवेक चौधरी जी हैं, जो बहुत ही मतलब बड़े यूट्यूबर्स हैं, इनके मिलियन में फॉलोअर हैं इंस्टा पर भी और यूट्यूब पर भी।
और इनके वीडियोस वगैरह बहुत ही अच्छे होते हैं। मैं इनके, जब मैं यूट्यूब पे आई भी नहीं थी उससे पहले से मैं इनके वीडियो वगैरह देखती हूँ और मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं। इनकी फैमिली भी मुझे बहुत अच्छी लगती है, तो मैं इनके वीडियोस देखती थी, पर जब से मैं यूट्यूब पे आई हूँ तो इतना ज़्यादा मैं नहीं देख पाती हूँ। तो अभी बीच में अफवाहें आई कि कहाँ गायब हो गए विवेक जी और खुशी जी। तो क्या होता है ना कि जब YouTube पे हम काम करते हैं, अगर हम किसी भी कारणवश अगर कुछ मतलब हम कुछ दिन एक्टिव नहीं रह पाते हैं तो लोग तुरंत ही उस पर अपने गलत गलत कमेंट देना शुरू कर देते हैं। वो इस चीज़ का वेट नहीं करते हैं कि अगर कोई एक्टिव नहीं है तो उसके पीछे कोई बड़ी वजह ही होगी, इसी वजह से वो एक्टिव नहीं है। तो मतलब वो इंतज़ार नहीं करते उसके लौटने का, बल्कि वो अपना शुरू हो जाते हैं बोलना। तो ऐसे ही हमारे विवेक चौधरी जी और खुशी पंजाबन जी के साथ हुआ कि वो तीन चार महीने एक्टिव नहीं रह पाए यूट्यूब पर और उनको इतना कुछ सुनना पड़ा। लोगों ने इतना गंदा गंदा बोला है। किसी ने बोला कि उनके ससुर बहुत बदतमीज़ हैं, उनसे खुशी मतलब खुशी पंजाबन की नहीं बनती थी, वो नहीं चाहते थे कि शादी हो, इसलिए फ़ाइट हो रही है। और कोई कहता था कि खुशी का अफेयर कहीं है, या किसी कोई कहता था विवेक का अफेयर कहीं है, इसलिए हो रही है। कोई कहता था कि खुशी पंजाबन की सास बदतमीज़ है, इसलिए हो रहा। मतलब आप ये समझो कि उनका तो तलाक हो गया है, वो दोनों तो अलग हो गए हैं। ये सब बातें मतलब आए दिन आए दिन यूट्यूब पे इतनी गंदगी बोली जा रही थी उन लोगों के लिए। यूट्यूब पे, इंस्टा पे, हर जगह गंदगी गंदगी बोली जा रही थी इन लोगों के लिए। पर इनकी जो सच्चाई थी वो अभी जाके सामने आई।
तो फ्रेंड्स इनकी
सच्चाई क्या थी कि इनकी फैमिली में किसी करीबी की डेथ हो गई थी और इस वजह से ये लोग इतने दिन एक्टिव नहीं हो पाए। ज़रूरी नहीं कि हर इंसान एक सा हो, कुछ मतलब तुरंत एक्टिव हो जाते हैं और कुछ लोगों को एक्टिव होने के लिए टाइम लगता है। तो बस वैसा ही इनके साथ हुआ कि इनके किसी करीबी की डेथ हो गई, उसके बाद इनकी सिस्टर की तबीयत ख़राब हो गई, क्योंकि ये दो भाई बहन थे, इनका एक भाई पहले ही ख़त्म हो गया है, तो ये खुद अकेले बच्चे हैं और इनकी सिस्टर है और इनकी बहुत ही प्यारी सी फैमिली है, आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही प्यारी फैमिली है। मम्मी पापा दीदी जीजा जी सब बहुत अच्छे हैं, बहुत लविंग नेचर के हैं। तो मतलब मुझे तो इतनी हैप्पी फैमिली लगती है कि मैं इसीलिए इनकी वीडियोस देखती थी, क्योंकि इनकी मुझे जो फैमिली है वो बहुत ही प्यारी लगती है, देखने में बहुत अच्छा लगता है। एक बहुत अच्छा बॉन्ड है सास बहू ननद सबके बीच में, तो अच्छा लगता है देखने में। तो बस यही वजह थी कि जिसकी वजह से ये एक्टिव नहीं हो पा रहे थे यूट्यूब पर। पर इन्होंने देखा कि अब तो बहुत ज़्यादा ही गंदगी हो रही है, तो फिर इनको फाइनली आना पड़ा।
और अब ये कंटिन्यू एक्टिव हैं। तो इसीलिए मैं आप सबसे कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ अगर कोई किसी पे कमेंट करो तो पहले उसकी सच्चाई जान लो, उसके बाद उसके बारे में कुछ भी गलत गलत बोलो। बिना सच्चाई जाने किसी के बारे में गलत नहीं बोलना चाहिए। और वही विवेक चौधरी जी और खुशी पंजाबी के साथ लोगों ने किया है कि बिना उनकी सच्चाई जाने उनको गलत बोला है। और इस चीज़ का फ़ायदा हमारे जो आजकल के यूट्यूबर्स हैं, हम लोग में से ही जो न्यू न्यू हैं, वो अपने चैनल को प्रमोट करने के लिए इस चीज़ का बहुत फ़ायदा उठाते हैं, तो वो ना उठाएं। तो फ्रेंड्स, अब मैं बात करने जा रही हूँ अपने सेकंड यूट्यूबर्स की, जो हैं स्नैपी गर्ल सपना चौधरी और उनके फर्स्ट पति। तो ये उनकी तस्वीर है, आप लोग देख सकते हैं कितनी प्यारे लग रहे हैं दोनों साथ में। और ये हैं उनके सेकंड पति राजवीर जी, इनको तो सभी लोग जानते हैं, फर्स्ट को चाहे इतना ना जानते हों। और साथ में ये इनकी क्यूट सी ननद। तो इनकी बहुत ही प्यारी सी, बहुत ही हैप्पी सी फैमिली थी और इनकी स्टोरी मैंने शेयर भी की थी आप सबसे। तो अगर जो मेरे पुराने जो सब्सक्राइबर्स हैं उन लोगों ने देखा होगा कि इनकी फैमिली में कितना बड़ा हादसा हो जाता है। और इनके मतलब स्नैपी गर्ल सपना जी के साथ तो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बुरा हुआ है। भगवान न करे किसी भी लड़की के साथ इतना बुरा हो। तो कहते हैं ना फ्रेंड कि समय बदलते देर नहीं लगती, कब किसकी ज़िंदगी में क्या हो जाए कोई नहीं जानता है। वैसे ही सपना जी के साथ में हुआ, इनकी बहुत छोटी उम्र में इनके साथ बहुत कुछ हो गया जो भगवान न करे किसी लड़की के साथ हो। इनकी 18 साल में शादी हो गई थी, इनके फर्स्ट पति की कोरोना में डेथ हो गई थी और उसके बाद उनके जो भाई थे राजवीर जी, उनके साथ इनकी शादी हो गई और इनके फर्स्ट पति से इनकी एक बेटी थी और उसके बाद इनकी राजवीर जी से शादी हो गई, राजवीर जी से इनकी एक बेटी हुई और उसके बाद राजवीर जी का निधन हो जाता है एक्सीडेंट में, जो सुन के बहुत ही दुख होता है। और अभी भी जब भी राजवीर जी को देखती हूँ तो बहुत कष्ट होता है। तो उसके बाद इनके जीवन में बहुत ही ज़्यादा उथल पुथल होती है, बहुत बड़ा भूचाल आ जाता है। और जो मतलब इससे पहले मैं भी नहीं जानती थी कि इनकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है, क्या है, क्योंकि कैमरे के सामने ये हमेशा बहुत खुश रहती थी और हमें यही लगता था कि इनकी बहुत ही प्यारी सी फैमिली है, इनके घर में कोई टेंशन नहीं, कुछ भी नहीं है और ये बहुत खुश हैं। लेकिन ये सब सच नहीं था, क्योंकि अभी जाके पता चला है जब इनके सेकंड पति एक्सपायर हो जाते हैं, उसके बाद इनकी जो राज हैं वो खुलते हैं कि इनके सास ससुर जी ने अब इनको घर से निकाल दिया है। और इनकी जो ननद है वो रियल ननद नहीं थी, वो इनके मामा ससुर की लड़की रहती थी और इन लोगों में बहुत ज़्यादा बॉन्डिंग थी। जब से इनके पति ख़त्म हो गए थे वो इसका बहुत ध्यान रखती थी, पर इनके सास ससुर ने उसको भी उसके घर भेज दिया है, इनको भी निकाल दिया है। तो अब ये बिल्कुल अलग अलग हो गए हैं सब और बिल्कुल फैमिली इनकी टूट चुकी है।
तो अभी जाके सपना जी ने राज खोले कि इनके जो फर्स्ट पति थे वो इनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते थे। वो उन्होंने ऑडियो वगैरह भी शेयर की हैं, वो मैं आप लोगों से शेयर नहीं करूँगी। मैं किसी की पर्सनल लाइफ के बारे में कुछ नहीं बोल सकती और ना ही बोलना चाहूँगी कि उसकी वो उसकी पर्सनल लाइफ है, तो उसको अपना निर्णय खुद लेना है कि उसको क्या करना है, कैसे करना है। और लेकिन बहुत सारे यूट्यूबर्स ने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया है, तो मेरा उन सबसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि प्लीज़ किसी की भावनाओं के साथ किसी या किसी की फैमिली मैटर्स में इन्वॉल्व होके आप अपने चैनल को आगे बढ़ाने की कोशिश ना करें। आप मेहनत करेंगी तो आपकी मेहनत ज़रूर रंग लाएगी और भगवान उसका आपको फल भी देंगे। लेकिन किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचा के या किसी के साथ मतलब उसकी किसी कमज़ोरी का फ़ायदा उठा के अगर हम आगे बढ़ें तो ये अच्छी बात नहीं है। तो बस सब लोग सपना जी के साथ बने रहिए, उनको सपोर्ट करिए, जिससे कि जो वो कठिनाइयों का सामना कर रही हैं उनसे बाहर आ आ सकें और एक खुशहाल ज़िंदगी जी सकें। तो बस मैं सपना जी के लिए इतना ही बोल सकती हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं बात करूँगी अपनी जो सरता दरक जी हैं जयपुर से, बहुत बड़ी यूट्यूबर्स हैं, और सचिन मनीषा जी की, कि इन दोनों के बीच अभी कुछ टाइम से, अब तो खैर थोड़ा बंद हो गई है, लेकिन इनकी चार पाँच महीने पहले बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई, बहुत ही ज़्यादा हुई, बहुत मतलब इतना इतना बोला है कि एक दूसरे ने भी एक दूसरे के लिए बहुत गंदा गंदा बोला है, उनके सपोर्टर्स ने भी एक दूसरे को बहुत गंदा गंदा बोला है, जो नहीं बोलना चाहिए वो सब कुछ भी बोला है पब्लिकली। तो ये चीज़ अच्छी नहीं है, क्योंकि इन लोगों के बीच कभी इतनी अच्छी बॉन्डिंग होती थी, बहुत अच्छा लगता था, और आज ये एक दूसरे के बहुत ही खिलाफ हो चुके हैं। तो सरता जी हमारी जयपुर साइड की हैं और जो मनीष मनीषा सचिन जी हैं वो बिहार साइड के हैं। और आजकल ये YouTubers में बहुत ज़्यादा क्रेज चल रहा था कि सब एक दूसरे के घर जाते थे, कोई भी छोटा बड़ा फंक्शन हो और सेलिब्रेट करते थे और अच्छा भी लगता था, बहुत देखने में भी अच्छा लगता था। लेकिन कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा अगर एक दूसरे से मिलो जुलो तो कुछ ना कुछ तो, जहाँ मीठा है तो खट्टा तो होना बनता ही है। तो बस वही इन लोगों के बीच में हुआ, जो ये मनीष सचिन जी जो सरता जी को अपनी बड़ी सिस्टर मानते थे और वो इनको छोटा भाई, और भाई बहन के बीच में कुछ ऐसा छोटा मोटा इशू हो गया, उसको लोगों ने हवा दी कि बहुत बड़ा बना दिया, इतना बड़ा बना दिया कि वो कंट्रोवर्सी YouTube पे फैल गई चारों तरफ, सारे यूट्यूबर्स परेशान हो गए और मतलब उन लोगों पे बहुत ज़्यादा कीचड़ उछाला गया। तो <laughs> जो नहीं होना चाहिए था वो सब कुछ हो गया। और इस बीच बहुत से यूट्यूबर्स भाई बहन एक दूसरे से अलग भी हो गए, जो अच्छा नहीं हुआ। तो ये सब हमारे ज़िंदगी में लगा रहता है। अगर हम यहाँ आए हैं तो अच्छा बुरा सब कुछ फेस करना ही पड़ता है। लेकिन इस चीज़ का दूसरे फ़ायदा ना उठाएँ। अगर आपस में हुई है तो वो आपस में अगर उनकी हुई है तो सलाह भी हो जाएगी, भाई बहनों में ये सब चलता ही रहता है। लेकिन तीसरे को इस चीज़ का फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए। और लेकिन जो तीसरे होते हैं वो तो मौका छोड़ने वाले हैं नहीं, उनको तो बस थोड़ा सा नमक मिल जाए कुछ फिर उसमें तो वो नमक मिर्च मसाला लगा के अपना काम करते हैं। तो वही बस इन लोगों के साथ भी हुआ। लेकिन भगवान सब इन दोनों लोगों को मतलब अच्छी वो दे सोच जिससे दोनों लोगों के संबंध पहले जैसे हो सके तो अच्छा लगेगा, क्योंकि पहले ये सब साथ में होते थे तो बहुत अच्छा लगता था। तो भगवान करे पहले जैसे ही इन दोनों में रिश्ते बन जाएं और ये दोनों फिर से साथ हो जाएं। फ्रेंड्स, अब मैं बात करूंगी अपने फोर्थ YouTubers की, जो हैं हमारी स्वाति श्रीवास्तव और अंकुश श्रीवास्तव। ये तो हमारे पड़ोसी हैं, हमारे इटावा के हैं दोनों। बहुत ही प्यारे से, बहुत ही क्यूट सी हैं दोनों, बहुत ही कम एज के हैं। और अभी इनका एक छोटा सा बेबी भी हुआ है, वो भी बहुत ही प्यारा बेबी है। तो चलिए इस इनके बारे में कुछ बातें आप लोगों से मैं शेयर करती हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स सबको पता है कि ये दोनों बहुत ही छोटे सिटी इटावा से हैं, जो हमारा बहुत ही छोटा सिटी है और बहुत ही मतलब मिडिल फैमिली के थे, कोई ये बहुत ज़्यादा पैसे वाले नहीं थे। इन दोनों ने बहुत अपनी मेहनत से यहाँ तक पहुँचे हैं और दोनों की मतलब शादी लव मैरिज हुई है, तो दोनों ने अपनी पसंदी से शादी की थी। और उसमें अंकुश का बहुत ही नेचर हंसमुख है, बहुत ही अच्छे से सबके साथ मतलब बात करते हैं। स्वाति भी बहुत अच्छी है, क्यूट सी है और अंकुश का थोड़ा अलग ही नेचर है, खुश मिजाज वाला। तो दोनों ने इस मतलब बहुत जल्दी ही इतनी ऊंचाइयों को छू लिया है। अभी इन्हें ज़्यादा टाइम आए नहीं हुआ, लेकिन ये बहुत जल्दी ही इस ऊंचाई पर पहुंच गए हैं। कहाँ से और कहाँ तक, कहाँ इनका मतलब बहुत ही ज़्यादा वो था बैकग्राउंड, इतना मतलब बहुत ज़्यादा वो नहीं था कि कुछ भी सुविधाएं हों, लेकिन ये अपनी मेहनत के बल पर दोनों आज इस मुकाम पर पहुंच गए थे। और लेकिन कहते हैं ना कि किसी से किसी की खुशी बर्दाश्त नहीं होती है, तो बस ऐसे ही हमारे अंकुश और श्रीवास्तव के साथ हो गया कि इनकी भी खुशी किसी को बर्दाश्त नहीं हुई और बहुत जल्दी ही इनकी खुशियों को भी नज़र लग गई, क्योंकि अभी अभी इनका एक महीना के लगभग होने जा रहा है, इनके चैनल को किसी ने हैक कर लिया है। तो अभी ये दोनों बहुत ही ज़्यादा परेशान।
कि मतलब एक चैनल।
चैनल हैक नहीं हुआ है, दोनों के दोनों चैनल हैक कर लिए हैं, स्वाति श्रीवास्तव का और अंकुश श्रीवास्तव दोनों के चैनल हैक कर लिए हैं और उनके मिलियन में फॉलोअर उनके भी थे। तो इस वजह से वो उनकी जो इनकम आती थी मंथली वो रुक गई है, उस वजह से उनके सारे खर्चे रुक गए हैं। वो मकान बनवा रहे थे, वो मकान भी उनको रोकना पड़ गया है, क्योंकि फर्स्ट तो हम लोगों को ये ध्यान रखना चाहिए कि हमें एक के सहारे नहीं बैठना चाहिए कि अगर हम यूट्यूब पे आए हैं तो हम सब कुछ छोड़ दें और सोचें कि हम सिर्फ यूट्यूब के सहारे ही बैठ रहे हैं, तो ये कभी नहीं करना चाहिए। आप यूट्यूब करो, आपका शौक़ है, आपका पैशन है, लेकिन साथ में आप दूसरा भी काम करते रहो जिससे कि आपका इधर का रुके तो उधर से आपका खर्चा चलता रहे। और बाकी फ्रेंड्स मैं मैं यही कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ कोई भी किसी के साथ ऐसा मत करो। कोई भी कितनी मेहनत करके यहाँ तक पहुँचता है तो उसकी मेहनत पर पानी मत फेरो। और आप आपको अगर है तो आप खुद अपना कुछ अच्छा करके दिखाओ, अचीव करके दिखाओ, लेकिन किसी दूसरे की मेहनत पर पानी मत फेरो। तो बस भगवान करे उनका जल्दी से चैनल मिल जाए और वो फिर से जो उनको जो परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है वो ना करें और अपना जैसे उनका चल रहा था वही चले और वो आगे बढ़ते रहें ऐसे ही। फ्रेंड्स अब मैं बात करूंगी अपने फिफ्थ और लास्ट जो हमारे बड़े यूट्यूबर्स हैं विकास फोटर्ड, उनकी फर्स्ट बीवी जो हैं सोनू जी और पिंकी जी के बारे में। तो आप सब जो देखते होंगे उन लोगों ने देखा भी होगा कि ये विकास जी हैं, इन्होंने दो शादियां की थी। तो फ्रेंड्स ये इनकी दोनों बीवियां हैं, ये सोनू जी और पिंकी जी, और इनकी मतलब दोनों बीवियों के साथ में ये रहते थे। पहले तो दोनों को अलग अलग मकान दे रखे थे, अलग रहते रहते थे दोनों लोग, और फिर साथ में कुछ दिन के लिए तो मतलब दोनों बीवी और दोनों बीवियों से दो दो बच्चे हैं, तो फिर सब साथ में रहने लगे, साथ में वीडियोस बनाते थे और मतलब अच्छा से चल रहा था, हंसी खुशी से इनका चल रहा था गृहस्थी। और पता नहीं क्या हुआ, इनकी भी खुशियों को नज़र लग गई और फाइनली अब इस इनके घर में भी बहुत ज़्यादा भूचाल आया हुआ है। इस समय इनके घर में बहुत ज़्यादा चल रहा है। अभी इसी की वजह से इनकी जो पहली बीवी है वो एडमिट भी हो चुकी हैं। तो अब इनके घर में बहुत गृह कलह चल रही है और अब ये हो रहा है कि पिंकी जी अब इस बात पे आ गई हैं कि मैं तलाक ले लूँगी। और ये देखिए ये इनकी फुल फैमिली है, दो दो बच्चे हैं दोनों से, एक बेटा एक बेटी, एक बेटा बेटी, और विकास जी हैं, दोनों बीवी हैं साथ में। आप देखो क्या होता है, पिंकी जी तलाक लेती हैं कि नहीं लेती हैं, कि सब साथ में रहते हैं। तो फ्रेंड्स ये सब लगा ही रहता है ज़िंदगी में कि अगर अच्छा है तो बुरा भी है। अभी सब ये सब बड़े अच्छे से थे और एकदम से सारे यूट्यूबर्स को जैसे हाई सी लग गई है और सब परेशानियों में घिर गए हैं। तो भगवान करे इनके भी घर में जो समस्याएं हैं उनको जल्दी से सॉल्व कर दे और इनकी फिर से हैप्पी फैमिली बन जाए, बस यही भगवान से कहना है। और उसके अलावा फ्रेंड्स आप सबसे भी मेरा ये कहना है कि धीरे धीरे चलो, अपनी मंजिल तक पहुंचो, जल्दबाजी की करने की कोशिश मत करो। जल्दबाजी करोगे मुंह के बल धड़ाम से गिरोगे, तो इसलिए जल्दबाजी मत करो, आराम से धीरे धीरे अपनी मंजिल तक पहुंचो, ज़रूर कामयाबी मिलेगी।
लेट सही लेकिन मिलेगी ज़रूर, और जल्दबाजी करना अच्छी बात नहीं है।
तो मेरे सभी प्यारे भाई बहनों से जो हमारे यूट्यूबर्स हैं उनसे यही कहना है कि प्लीज़ किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचा के आगे बढ़ने की कोशिश ना करो और अपना धीरे धीरे चलते रहो, कामयाबी ज़रूर मिलेगी सबको। और इसके अलावा मेरा फैमिली फ्रेंड से भी सबसे हाथ जोड़कर कहना है कि प्लीज़ अगर आप लोग हम लोगों को अच्छा नहीं बोल सकते तो बुरा भी मत बोलो। अगर आप लोगों को हम नहीं पसंद है तो हमारे वीडियो मत देखो आप, पर हम लोगों के काम पर उंगली मत उठाओ और गलत टिप्पणी मत करो, जब तक आपको कोई जानकारी नहीं है तो। अगर आप सपोर्ट कर सकते हो तो अच्छी बात, नहीं कर सकते तो आपको नमस्ते, हाथ जोड़कर मेरी विनती है कि आप प्लीज़ हम लोगों पे गलत कमेंट ना करें, क्योंकि हम लोगों को भी हर्ट होता है जब आप सब गलत कमेंट करते हो तो। तो बस फ्रेंड्स यही था कैमरे के पीछे का राज, कैमरे के पीछे की सच्चाई जो नहीं मालूम थी बहुत से लोगों को। तो चलिए मिलती हूँ फिर आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक।